ये तीन टाइप के limiting beliefs आपके mentalpeace बर्बाद कर रहे हैं और आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं, आपकी ग्रोथ को रोक रहे हैं। Welcome back दोस्तों, 100 डेज कम्युनिकेशन चैलेंज के 37वें दिन में आपका स्वागत है। तो आज मैं बात करूंगा इन तीन beliefs के बारे में जो आपकी ग्रोथ को रोक रहे हैं, आपको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं और आपके self improvement की जर्नी को स्टॉप कर रहे हैं। तो सबसे पहला belief, unhealthy beliefs about ourselves, मतलब अपने बारे में अच्छा ना सोचना, अपने बारे में अनहेल्दी सोचना, नेगेटिव सोचना। क्वेश्चन ये आता है कि कोई इंसान अपने बारे में नेगेटिव कैसे सोच सकता है, अनहेल्दी कैसे सोच सकता है? तो हमारा दिमाग नेगेटिविटी बायस होता है। हमारा दिमाग उन चीज़ों की तरफ ज़्यादा जाता है जो चीज़ें नेगेटिव हो। इससे हमारा एक limiting belief बन जाता है और हम लोग अपने बारे में अच्छा नहीं सोच पाते हैं। तो आपको कॉन्शियस एफर्ट डालकर अपने आप को पॉजिटिव सोचना होगा और अपने दिमाग को पॉजिटिव सोचने वाला बनाना होगा, क्योंकि अगर आप यूं ही खाली बै-, खाली बैठे रहे तो आपका दिमाग नेगेटिव ही सोचेगा, क्योंकि ये नेगेटिविटी बायस है। नंबर दूसरा, Unhealthy beliefs about others. कहीं ना कहीं हम लोग अगर आगे नहीं बढ़ रहे हैं तो इसमें एक कारण ये भी है कि हम लोग दूसरे के बारे में गलत सोचते हैं, हम लोग दूसरे के बारे में नेगेटिव सोचते हैं, हसद करते हैं, जलन करते हैं, घृणा करते हैं। कहीं ना कहीं ये सब जो चीज़ें हैं ये हम लोगों को आगे नहीं बढ़ने दे रही है और हमारे mentalpeace को बर्बाद कर रही है। आप खुद सोचिए कि कोई इंसान दूसरे के बारे में गलत सोच रहा है, नेगेटिव सोच रहा है, वो ग्रोथ नहीं कर सकता। उसके पास वो चाहे कितना भी ग्रोथ कर ले, लेकिन उसके पास mentalpeace नहीं आ सकता। तो mentalpeace के लिए मस्ट है कि आप दूसरे के बारे में अच्छा सोचें। नंबर तीसरा, Unhealthy beliefs about world, मतलब इस दुनिया के बारे में अच्छा ना सोचना। दुनिया कैसे चल रही है, दुनिया के लोग कैसे हैं, कहाँ जाएगी, क्या करेगी, कुछ समझ नहीं आ रहा। तो ये Unhealthy beliefs, ये negative beliefs आपको कहीं ना कहीं mentalpeace बर्बाद कर रही है और आपको चैन से नहीं रहने दे रही है। तो आपको दुनिया के बारे में अच्छा सोचना होगा कॉन्शियस एफर्ट डालकर। जैसे मैंने आपको बताया कि नेगेटिविटी बायस है, तो आप कुछ नहीं करोगे तो नेगेटिव जाएगा ही जाएगा आपका माइंड। सो आपको कॉन्शियस एफर्ट डालकर अपने आप को पॉजिटिव बनाना पड़ेगा। आपने लोगों को अक्सर ये बोलते सुना होगा कि ये दुनिया अच्छी जगह नहीं है, रहने लायक जगह नहीं है, यहाँ के लोग बहुत ख़राब हैं। तो जब लोग ऐसा बोलते हैं, ऐसी नेगेटिव बातें बोलते हैं, इसका मतलब ये है कि उनका Belief भी नेगेटिव है। तो जैसे आपका Belief होगा वैसे ही आपको लोग मिलेंगे। तो इससे ये पता चलता है कि आपको अपना बिलीफ सिस्टम ठीक करने की ज़रूरत है। जब तक आप अपना बिलीफ सिस्टम ठीक नहीं करेंगे, क्योंकि बिलीफ सिस्टम बेस होता है, तो फिर आगे लाइफ में आपको शांति नहीं मिलेगी, ग्रोथ नहीं मिलेगी। That's all from my side दोस्तों। ये वीडियो लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिनका बिलीफ सिस्टम हिला हुआ है, जिनका बिलीफ सिस्टम नेगेटिव है। और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए, इतना प्यार देने के लिए थैंक यू सो मच।